हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सब का मेरे किचन रुपाली की रेस्पी में आज मैं आप लोगे साथ करे लेकि एक बहुत ही सिंपल सी रेस्पी सेयर करने वाली हूं तो यहां पे मैंने करेले ले लिये हैं और इसे मैंने कट कर लिया है और कट करने के बाद मैंने इसमें और नमक डालने के बाद हम इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद हम इसे ढग करके 10-15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे तो अब यहाँ पे 10-15 मिनिट हो चुके हैं तो अब मैंने यहाँ पे ढगन को हटा लिया है और करेले में अब आप देख सकते हैं की थोड़ा मोईस्चर आ चुका है नमक डालने की वज़़े से नमक डालने से करेले में पानी छूटता है तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे पानी और अब हम करेले को यहाँ पे 3-4 पानी से बिल्कुल अच्छे से वॉस कर लेंगे और इसे वॉस करने के बाद हम इसे अलग निकाल लेंगे तो यहाँ पे मैंने करेले को अलग निकाल लिया है और अब मैंने यहाँ पे दूसरी तरफ एक पैन ले लिया है तो जैसे ही जीरा हमारा पक जाएगा तो हमने जो करेले वास करके रखे थे इसे हम यहाँ पर डाल देंगे और इसे डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे तेल के साथ और इसे मिक्स करने के बाद हम इसे यहाँ पर करेले को थोड़ी दिर तक ढख करके पकाएंगे तो थोड़ी दिर के बाद आप आप देख सकते हैं कि मैंने यहां पे धकन को फिर से हटा लिया है तो करेले अभी हमारे यहां पे अच्छे से पके नहीं अभी और पकेंगे तो हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज और प्याज डालने के बाद हम इसे करेले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज को और करेले और प्याज को मिक्स करने के बाद हम इसे धक करके low flame, medium flame पे थोड़ी दिर तक और पकाएंगे अब मैंने यहाँ पे धकन लगा दिया है और अब हम यहाँ पे थोड़ी दिर के बाद फिर से धकन को हटा लेंगे तो अब आप देख सकते हैं कि करेले हैं हमारे तो अब यहाँ पे करेले हमारे पूरी अच्छी तरह से नहीं पके हैं तो हम इसमें एट कर देंगे हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर डालें के बाद हम इसमें एट कर देंगे श्वादनुसा, नमक और हल्दी पाउडर और नमक डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे करेले और प्यास को अच्छी तरह से और इसे मिक्स करने के बाद हम इसे ढख करके थोड़ी देर तक और पकाएंगे क्यूंकि करेले अभी हमारे बिल्कुल अच्छे से पके नहीं है ये अभी थोड़ी दिर तक और पकेंगे तो इसे मिलाने के बाद हम इसे ढख करके थोड़ी दिर तक पकाएंगे तो थोड़ी दिर के बाद मैंने यहाँ पे फिर से ढखन को हटा लिया है तो अभी अच्छी तरह से नहीं पके हैं तो यहाँ पे थोड़ी देर तक और पका लिया था मैंने करेले को और अब आप देख सकते हैं कि करेले हमारे बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है इनमे और अब हम यहाँ पे गैस के फ्लेम को आफ कर देंगे तो हमेशा की तरह अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सुब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही आप मेरी इस रेश्पी को एक बार जरूर ट्राई करें